Hello guys, welcome back to my YouTube channel Bio Addicted. जैसा कि आप सभी को पता है neet 2021 हो चुका है और उम्मीद करता हूँ, आशा करता हूँ आप सभी का एग्ज़ाम बहुत अच्छा हुआ होगा। तो आज हम बात करने जा रहे हैं Himachal Pradesh state quota cut off के बारे में। जैसा कि neet 2021 के बारे में आप सभी जानते हो कि बायोलॉजी और केमिस्ट्री जो सेक्शन था हमारा वो कंपैरेटिवली ईजियर आया था, लास्ट टाइम जितना ही ईजी था। और इस बार जो फिज़िक्स सेक्शन था वो लिटिल बिट टफ आया था, थोड़ा मॉडरेट किस्म का पेपर आया था। तो हाँ, इसका असर कट ऑफ पर भी पड़ने वाला है और इसके कारण क्या होगा कि कट ऑफ लो जाने वाली है थोड़ा लास्ट टाइम से। तो चलिए बात करते हैं Himachal Pradesh state quota cut off के बारे में। अगर आप हिमाचल प्रदेश में हैं और जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आपका नीट का स्कोर 505 मार्क्स बन रहा है, तो आपको कोई ना कोई गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मिल सकता है। 5 मार्क्स अप एंड डाउन इसमें हो सकता है। अगर आप ओबीसी कैटेगरी में हो और अगर आपका नीट का स्कोर 500 मार्क्स से अबव या प्लस माइनस 5 मार्क्स बन रहा है तो आपको कोई ना कोई गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मिल जाएगा। उसी तरह से अगर बात करते हैं एससी कैटेगरी में और अगर आपका नीट का स्कोर बन रहा है 445 के अराउंड या 5 मार्क्स अप एंड डाउन, तो आपको कोई ना कोई government medical college Himachal Pradesh में मिल जाएगा। अगर बात करें एसटी कैटेगरी के लिए, तो एसटी कैटेगरी के लिए भी लगभग यही कट ऑफ रहती है। तो एसटी कैटेगरी में लास्ट ईयर कट ऑफ ज़्यादा रही थी एससी से, तो अगर आपका नीट का स्कोर 447 के आसपास बन रहा है, 5 मार्क्स अप एंड डाउन, तो आपको कोई ना कोई गवर्नमेंट का मेडिकल कॉलेज मिल जाएगी। तो ये थी हिमाचल प्रदेश में सभी कैटेगरीज़ के लिए स्टेट कोटा कट ऑफ। ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि कट ऑफ यही रहने वाली है, वो रिज़ल्ट के हिसाब से और काउंसलिंग के टाइम पर पूरा पता लग पाएगा। लेकिन लास्ट ईयर के डाटा और रैंक वाइज जो हमने डाटा उठाए हैं और एग्ज़ाम के डिफ़िकल्टी लेवल के हिसाब से हमें लगता है कि ये स्कोर आपके लिए सेफ़ रहेगा। तब तक के लिए अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हो, और आपकी कोई भी क्वेश्चन या क्वेरी हो तो आप वहाँ पर पूछ सकते हैं। तब तक के लिए मैं आप रवि का दोस्त रवि आप सभी से लेता हूँ अलविदा। जय हिंद, जय भारत।